जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर लूसेंट सीरीज के जो अपनी एक हज़ार प्रश्नों की सीरीज चल रही है उसी का अगला पार्ट है ये अपना। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि वाले वीडियो की जानकारी सबसे पहले पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना, ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। आज का अपना यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, तो देखिए ये है आपका यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या है कि हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे। हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री पूछा है तो आपका सही आंसर है यहाँ पर पंडित भगवत भगवत दयाल शर्मा आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है किस देश की स्थल सीमा सर्वाधिक देशों के साथ लगती है। देखिए आपके लिए यहाँ पर वह देश बताना है, वह कौन सा देश है जिसकी जो स्थल सीमा है वह सबसे अधिक देशों के साथ लगती है, तो चीन आपका राइट आंसर है। बैरोमीटर के पठन में तेजी से गिरावट किस बात का सूचक है? बैरोमीटर के पठन में तेजी से गिरावट ये जो सूचक है तूफान का, किसका सूचक है? तूफान आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर एक सौ चार का क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि भारतीय मरुस्थल का क्या नाम है। भारतीय मरुस्थल का क्या नाम है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपका यहाँ पर। और आपका यहाँ पर जो सही आंसर है थार, थार आपका यहाँ पर सही आंसर है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान सॉरी हाँ काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य है जो किस राज्य में है, तो ये जो है काजीरंगा पूछा है तो काजीरंगा आपका असम, असम आपका यहाँ पर राइट आंसर है। क्या है राइट आंसर? असम आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, पृथ्वी अपनी धुरी पर किस दिशा में घूमती है? तो पृथ्वी जो है अपनी धुरी पर किस दिशा में घूमती है, आपका यहाँ पर सही आंसर है पश्चिम से पूरब आपका यहाँ पर सही आंसर है, पश्चिम से पूरब आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है उज्जैन किस नदी के किनारे बसा है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। उज्जैन जो है क्षिप्रा नदी के किनारे बसा है। कौन? उज्जैन। यहीं पर आपका जो है महाकालेश्वर मंदिर है। कौन सा? महाकालेश्वर मंदिर कहाँ पर है अगर आपसे पूछा जाए तो आपके लिए यहाँ पर याद रखना है महाकालेश्वर मंदिर उज्जैन में है। उज्जैन क्षिप्रा नदी के किनारे बसा है और यहीं पर आपका जो है कुंभ का मेला भी लगता है। कहाँ पर? उज्जैन में। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए यहाँ पर निम्न में से कौन सी धातु बिजली की सबसे अधिक सुचालक होती है। देखिए आपके लिए सुचालक यहाँ पर पूछा है सुचालक, तो सुचालक में आपका आ जाएगा चांदी, चांदी राइट आंसर है। गोबर गैस के मुख्य गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है, तो मतलब कौन सी गैस पाई जाती है, तो ये आपका मीथेन आपका सही आंसर है, मीथेन पाया जाता है गोबर गैस अपन जो बनाते हैं गोबर गैस। अगला क्वेश्चन है स्वतंत्रता मेरे जन्मसिद्ध अधिकार हैं और मैं इसे लेकर रहूंगा, किसने कहा था? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। स्वतंत्रता मेरे जन्मसिद्ध अधिकार हैं और इसे मैं लेकर रहूंगा, लोकमान्य तिलक आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव कितनी अवधि के लिए किया जाता है? छह वर्ष। तो आपका यहाँ पर जो राइट आंसर है वह क्या है? छह वर्ष। छह वर्ष आपका यहाँ पर है। फिर अगला क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया है कि हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है? यहाँ से पूछा तो हिंदी भाषा की जो लिपि है वह आपका देवनागरी आपका राइट आंसर है। और राज्यसभा के जो चुनाव का जो सद, जो होता है कितने साल के लिए होता है? तो छह वर्ष आपके लिए पता है। हिंदी भाषा की लिपि देवनागरी आपका राइट आंसर है। हमारी आकाशगंगा का नाम क्या है? तो ये क्वेश्चन भी आपका महत्वपूर्ण है। हमारी आकाशगंगा का जो नाम है वह है दुग्ध मेखला या मिल्की वे। मिल्की वे आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन तो देखिए, हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र कौन सा है? क्वेश्चन नंबर एक सौ पंद्रहवां क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा है और उतंड उतंड मार्तंड आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? तो क्वेश्चन नंबर एक सौ सोलहवां क्वेश्चन है, तुलसीदास कृत रामचरितमानस हिंदी भाषा की किस बोली में लिखी गई है? ये आपके लिए बताना है, कौन सी बोली में लिखी गई है? तो बताइए क्वेश्चन नंबर एक सौ सोलह का सही आंसर क्या होगा? तो एक सौ सोलह का राइट आंसर है अवधि। अवधि आपको यहाँ पर सही आंसर है। अवधि जिन्होंने बताया उनका सही आंसर है। हरियाणा के राज्य कवि कौन कहलाते हैं? हरियाणा के राज्य कवि कहलाते हैं, कौन कहलाते हैं? क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्रह का सही आंसर आपका उदय भानु हंस आपका सही आंसर है। उदय भानु हंस जिन्होंने बताया है उनका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? देखिए, आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब और कहां से हुई थी? देखिए, आधुनिक ओलंपिक खेलों की जो शुरुआत हुई थी एथेंस यानी कि यूनान से हुई थी। कब हुई थी? तो अठारह सौ छियानवे में। अठारह सौ छियानवे आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? तो अगला क्वेश्चन ये रहा, भारत ने किस खेल में ओलंपिक खेलों में आठ बार स्वर्ण पदक जीता है? तो किस खेल में बताना है, ये आपके लिए बताना है। तो आपका सही आंसर है हॉकी। हॉकी आपका राइट आंसर है। हॉकी आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भारत ने आखिरी बार हॉकी में स्वर्ण पदक जो है कब और कहाँ जीता था? तो आपका सही आंसर है उन्नीस सौ अस्सी मास्को आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्ष के बाद किया जाता है या कितने वर्ष बाद होता है? तो जो ओलंपिक खेल होते हैं इनका जो आयोजन होता है चार वर्ष की अवधि के अंतराल पर होता है। और अगला क्वेश्चन क्या है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ पर है? ये क्वेश्चन आपका महत्वपूर्ण है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक जो समिति है इसका जो मुख्यालय है वह आपका कहाँ पर है? तो आपका राइट आंसर है लुसान स्विट्जरलैंड आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? तो देखिए अगला क्वेश्चन आपका ये रहा कि सन दो हज़ार बारह में ओलंपिक कहाँ हुए? तो जो ओलंपिक खेल हुए थे सन दो हज़ार बारह में ये कहाँ पर हुए? तो आपका सही आंसर क्या है? लंदन।
लंदन आपका यहाँ पर सही आंसर है, लंदन आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, ओलंपिक में ओलंपिक ध्वज में कितने गोले होते हैं? तो इसमें जो गोले होते हैं वह पांच गोले होते हैं। कितने गोले होते हैं? पांच गोले। अगला क्वेश्चन है, एक ओलंपिक में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीतने वाला खिलाड़ी कौन है? एक ओलंपिक में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीतने वाला जो खिलाड़ी है माइकल फेल्प्स आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सन दो हज़ार बीस में ओलंपिक कहाँ हुए? तो ये जो हुए थे अभी कहाँ पर हुए? तो टोक्यो जापान आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, क्या है अगला क्वेश्चन? तो देखिए आपका अगला क्वेश्चन है, सन दो हज़ार बारह के ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतने वाली साइना साइना नेहवाल जो है का संबंध कहाँ किस खेल से है? साइना नेहवाल जो है किस खेल से संबंधित हैं? तो बैडमिंटन आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठाईस। एक सौ अट्ठाईसवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, भारत में ओलंपिक खेलों में पहली बार किस वर्ष भाग लिया? तो यहाँ पर भारत ने पहली बार किस वर्ष भाग लिया था ओलंपिक खेलों में? तो उन्नीस सौ आपका यहाँ पर सही आंसर है, सन उन्नीस सौ। अगला क्वेश्चन है, ओलंपिक खेलों में स्वर्ण ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है? तो पहली भारतीय महिला बताना जो ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली, तो कर्णम मल्लेश्वरी आपका सही आंसर है। कर्णम मल्लेश्वरी आपका राइट आंसर यहाँ पर। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, क्या है आपका अगला क्वेश्चन? तो बैक टू वेद्स यानी कि वेदों की और लोटो लौटो का जो नारा दिया था यह किसने दिया था, ये आपके लिए बताना है। बैक टू the Vedas, तो आपका सही आंसर है महर्षि दयानंद। महर्षि दयानंद आपका राइट आंसर है। प्रसिद्ध झंडा गीत झंडा ऊंचा रहे हमारा की रचना किसने की थी, ये क्वेश्चन आपका महत्वपूर्ण है। तो ये जो है प्रसिद्ध झंडा गीत है झंडा ऊंचा रहे हमारा, ये इसके जो गीत के लेखक हैं श्यामलाल गुप्त पार्षद आपका यहाँ पर सही आंसर है। पशुओं में मिल्क फीवर बीमारी किसकी कमी के कारण होती है? तो पशुओं में मिल्क फीवर जो बीमारी होती है एक कैल्शियम, कैल्शियम आपका यहाँ पर सही आंसर है, कैल्शियम की कमी के कारण। मानव शरीर के किस अंग द्वारा यूरिया को रक्त से फिल्टर किया जाता है? यूरिया को रक्त से फिल्टर किया जाता है, तो आपका सही आंसर है गुर्दे, गुर्दे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, किस एकमात्र भारतीय को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला था? ये क्वेश्चन आपका बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। किस एकमात्र भारतीय को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला है? तो प्रोफेसर अमर अमर्त्य सेन आपका सही आंसर, अमर्त्य सेन आपका राइट आंसर है। और एक क्वेश्चन ऐसा बनता है कि जो अमर्त्य सेन है इनको जो नोबेल पुरस्कार मिला है भाई किस क्षेत्र में मिला है, इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाता है, तो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में इनको मिला है। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खां किस वाद्य यंत्र के वादन में विख्यात विख्यात रहे हैं? तो ये जो है कौन सा वाद्य यंत्र बजाने में विख्यात थे? कौन से कौन? उस्ताद बिस्मिल्लाह, भारत रत्न से जो है इनको, और ये जो है किस वाद्य यंत्र से? सहनाई आपका राइट आंसर है, सहनाई। अगला क्वेश्चन, भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? भारत की पूछा है भारत के अंतिम गवर्नर जनरल, तो सी राजगोपालाचारी आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, भिलाई इस्पात संयंत्र का निर्माण किस देश के सहयोग से किया गया है? तो भाई कौन सा देश है जिसके सहयोग से भिलाई इस्पात संयंत्र का निर्माण किया गया है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है रूस, आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, उत्तरी ध्रुव में भारत के अनुसंधान केंद्र का नाम क्या है? उत्तरी ध्रुव में, उत्तरी ध्रुव में इसका नाम है हिमाद्री, हिमाद्री आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, विश्व में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाला वाली प्रथम महिला कौन थी? देखिए विश्व में पूछा है तो विश्व में आपका जापान की जुनको तबाई आपका सही आंसर है। जापान की है जुनको तबाई, ये जो है पहली महिला है जिन्होंने माउंट एवरेस्ट पर फतेह प्राप्त की थी। और जो माउंट एवरेस्ट है कहाँ पर है आपका? ये है आपका कहाँ पर? नेपाल में। कहाँ पर है? नेपाल आपका यहाँ पर सही आंसर है, नेपाल। और इसको कहा जाता है वहाँ पर क्या कहा जाता है इसको वहाँ पर, इसको वहाँ पर कहा जाता है सागरमाथा। बिल्कुल। अगला क्वेश्चन क्या है, तो ये है आपका अगला क्वेश्चन कि पीलिया किस रंग का रोग है? पीलिया किस अंग का रोग है? अंग बताना है तो यकृत या लीवर आपका सही आंसर है, यकृत या लीवर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, ये रहा आपका अगला क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन नंबर इकतालीस यहाँ पर पूछा गया है, देखिए द्रव्य सभी दिशाओं में समान दाब पारित करता है, यह कथन किस नियम से संबंधित है? तो पास्कल के नियम से इस जो है ये कथन संबंधित है। क्लोरोफिल का खनिज घटक क्या है? क्लोरोफिल क्लोरोफिल का खनिज घटक क्या है? तो आपका सही आंसर है मैग्नीशियम। अगला क्वेश्चन है, एल पी जी गैस में क्या होता है? एल पी जी गैस में क्या होता है? तो ब्यूटेन, ब्यूटेन आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, किसने सर्वप्रथम अशोक के अभिलेखों को पढ़ा? तो जो है पढ़ा था यहाँ पर सर्वप्रथम, तो वह किसने पढ़ा था? जेम्स प्रिंसेप आपका सही आंसर है, जेम्स प्रिंसेप। अगला क्वेश्चन है, किस बौद्ध भिक्षु के प्रभाव में अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण किया था? तो उपगुप्त आपका सही आंसर है, उपगुप्त। अगला क्वेश्चन है, कौन सा मुगल बादशाह अशिक्षित था? अशिक्षित यानी कि शिक्षित नहीं था, तो कौन नहीं थे ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है अशिक्षित, अशिक्षित में अकबर आपका सही आंसर है, ये शिक्षित नहीं थे, मुगल बादशाह थे। और अगला क्वेश्चन है, अमृतसर शहर की स्थापना किसने की थी? अमृतसर जो शहर है इसकी स्थापना की थी गुरु रामदास ने। किसने? गुरु रामदास आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, गदर पार्टी गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, गदर पार्टी के संस्थापक लाला हरदयाल थे। अगला क्वेश्चन है, सिख इतिहास में लंगर प्रथा प्रथा जो है किसने प्रारंभ की थी? लंगर प्रथा जो थी, लंगर प्रथा ये जो प्रारंभ की थी तो सिख के इतिहास में गुरु अंगद देव ने, गुरु अंगद देव आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? सभी के लिए पता है कौन सा है सबसे प्राचीन वेद, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है ऋग्वेद। ऋग्वेद आपका यहाँ पर सही आंसर है। तो बिल्कुल सही, आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी लोग वीडियो को लाइक अवश्य कर लें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक सबसे पहले पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। बहुत ही महत्वपूर्ण ये अपने क्वेश्चन है। पी डी एफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दी है, तो यहाँ से आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन अवश्य कर लें। वहीं पर आपके लिए पी डी एफ और स्टडी मटेरियल उपलब्ध कराया जाता है, तो टेलीग्राम ग्रुप से सभी लोग जुड़ जाएं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और सभी के लिए जय हिंद।